लेकिन मेरे कान तब खड़े हो गए जब वहीं व्यक्ति अगले दिन फिर एटियम में पहुंचता है और दुबारा से सो रुपे निकाल कर ले जाता है और यह सिलसिला कई दिनों तक यूँ ही चलता रहा उसमें मुझे कुछ अजीव लगा लेकिन मेरी यह शंका निराधार साबित हुई क्यूंकि वह आदमी तो एक फोजी था एक दिन मैंने हिम्मत करके उससे पूछी लिया खोजी साब मैं हर रोज देखता हूँ आप आते हो शियाम को स सो का नोट निकाल ले जाते हो यदि आप चाहो तो एक बार में ज्यादा पेसे भी निकाल सकते हो और आपका कई दिन का खर्चा चल सकता है लेकिन आप सो का नोटים क्यों निकालते हो जवान मेरा जो यह अकाउंट है ना जब भी मैं इसमें से पैसे निकालता हूं मेरी पत्नी के पास एक मैसिज जाता है क्यूंकि कश्मीर का महल तो आपको पता ही है और मोबाइल सर्विसेज और इंटरनेट तो यहां रोजी बंद हो जाता है तो इसी बहान मेरी पत्नी को मेरे घरवालों को पता चल जाता है कि मैं भी जिन्दा हूं और मैं बिना किसी फिकर के अपने देश की रक्षा करता हूं बस इसी लिए रोज सिर्फ सौर पे निकालता हूं जजबातों को पिगला कर रगों में लोहा भरना परता है तब जाकर एक मा का लाल भारत मा का फोजी बनता है जैहिन जैहिन